17 दिसंबर 1927 को क्रांतिकारी भगत सिंह और शिवराम राजगुरु ने सहायक पुलिस अधीक्षक जॉन सॉन्डर्स की गोली मारकर हत्या कर दी। इस कार्य में उनका समर्थन उनके हमवतन सुखदेव थापर और chandrashekharazad ने किया। हालांकि उनका मूल लक्ष्य सॉन्डर्स नहीं बल्कि पुलिस अधीक्षक जेम्स स्कॉट थे, जिन्होंने अपने लोगों को प्रदर्शनकारियों पर लाठीचार्ज करने का आदेश दिया था, जिससे राष्ट्रवादी नेता लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी। बाद में भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दे दी गई। हालांकि उनके मुकदमे और फांसी ने उन्हें लाखों भारतीयों की नज़र में शहीद बना दिया। 1927 में ब्रिटिश सरकार ने भारत में राजनीतिक सुधारों के मुद्दे को देखने के लिए साइमन कमीशन की नियुक्ति की, लेकिन आयोग के निकाय में कोई भारतीय सदस्य नहीं होने से सभी वैचारिक स्पेक्ट्रम से नाराज भारतीय राष्ट्रवादी नेताओं ने आयोग का बहिष्कार किया। लाहौर में पंजाब के सबसे लोकप्रिय नेता लाला लाजपत राय को आयोग के खिलाफ आंदोलन का नेतृत्व करते समय लाठीचार्ज के दौरान गोली मार दी गई थी और 17 नवंबर 1928 को उनकी चोटों के कारण मृत्यु हो गई। युवा भगत सिंह और उनके साथियों ने उनकी मौत का बदला लेने की कसम खाई थी। भगत सिंह सिख परिवार से थे। जब वह 12 वर्ष के थे तब उन्होंने अमृतसर में जलियांवाला बाग नरसंहार स्थल का दौरा किया, जहां 1919 में पुलिस ने सैकड़ों निहत्थे नागरिकों की गोली मारकर हत्या कर दी थी। महात्मा गांधी के अहिंसक प्रतिरोध के दर्शन से नाखुश वह बाद में एक क्रांतिकारी आंदोलन में शामिल हो गए और अंग्रेजों को हिंसक रूप से उखाड़ फेंकने का प्रचार किया। वह hindustan रिपब्लिकन एसोसिएशन के सदस्य भी बने। बाद में इसका नाम बदलकर hindustan socialist Republican association HSRA कर दिया गया। इसके अन्य सदस्यों में chandrashekharazad और रामप्रसाद बिस्मिल शामिल थे। भगत सिंह ने अपने परिवार को एक पत्र में ये बताते हुए अपना घर छोड़ दिया कि उनका जीवन अब सबसे महान उद्देश्य के लिए समर्पित है और देश की आज़ादी के लिए लड़ना है। आज़ाद का जन्म मध्य प्रदेश के भावरा गांव में हुआ था। जब वह 15 वर्ष के थे तो उन्होंने गांधी जी के असहयोग आंदोलन में भाग लिया, जिसके लिए उन्हें 2 सप्ताह की जेल की सजा हुई। बाद में समाजवाद की ओर आकर्षित होकर वह HSRA में शामिल हो गए। क्रांतिकारी उद्देश्यों को मजबूत करने के लिए सरकारी धन लूटने के उद्देश्य से उन्होंने 1925 में एक ट्रेन डकैती में भाग लिया। सॉन्डर्स की हत्या के बाद HSRA ने पोस्टर और पर्चे लगाए, जिसमें घोषणा की गई, आज दुनिया ने देखा कि भारत के लोग निर्जीव नहीं हैं, उनका खून ठंडा नहीं हुआ। वे देश के सम्मान के लिए अपनी जान दे सकते हैं। हमें एक आदमी की हत्या का दुख है, लेकिन यह आदमी क्रूर, घृणित और अन्यायी व्यवस्था का हिस्सा था और उसे मारना एक आवश्यकता थी। ये सरकार दुनिया की सबसे दमनकारी सरकार है। सॉन्डर्स पर हमले के बाद क्रांतिकारी कुछ समय तक पुलिस से बचते हुए भागने में सफल रहे। फिर 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने दिल्ली में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर दो बम फेंके। कोई जान नहीं गई, लेकिन दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया। बाद में भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव पर सॉन्डर्स की हत्या का आरोप लगाया गया और मुकदमे के बाद मौत की सजा सुनाई गई। फांसी दिए जाने से कुछ हफ्ते पहले भगत सिंह ने मैं नास्तिक क्यों हूँ शीर्षक से एक लेख में लिखा था, ईश्वर में मनुष्य को बहुत मजबूत सांत्वना और समर्थन मिल सकता है। उसके बिना मनुष्य को स्वयं पर निर्भर रहना पड़ता है। तूफानों के बीच अपने पैरों पर खड़ा होना कोई बच्चों का खेल नहीं है। मैं जानता हूँ कि जिस क्षण रस्सी मेरी गर्दन के चारों ओर फिट होगी और मेरे पैरों के नीचे से छत हटेगी, वह अंतिम क्षण होगा, क्योंकि वह मृत्यु के बाद के जीवन, पुनर्जन्म या स्वर्ग में विश्वास नहीं करते थे। बिना किसी स्वार्थी उद्देश्य के या यहाँ या इसके बाद पुरस्कार पाने की इच्छा के बिना, बिल्कुल निस्वार्थ भाव से मैंने अपना जीवन स्वतंत्रता के लिए समर्पित कर दिया है, क्योंकि मैं अन्यथा नहीं कर सकता था। जिस दिन हमें इस मनोविज्ञान वाले बड़ी संख्या में पुरुष और महिलाएं मिलेंगी जो मानव जाति की सेवा और पीड़ित मानवता की मुक्ति के अलावा किसी और चीज के लिए खुद को समर्पित नहीं कर सकते हैं, उस दिन स्वतंत्रता के युग का उद्घाटन होगा। 23 मार्च 1931 को फांसी दिए जाने के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने कहा कि हालांकि पार्टी किसी भी आकार या रूप में राजनीतिक हिंसा को अस्वीकार करती है, लेकिन वह तीनों की बहादुरी और बलिदान की प्रशंसा करती है और मानती है कि फांसी ये कृत्य अवांछित प्रतिशोध और राष्ट्र की सर्वसम्मत मांग का जानबूझकर उल्लंघन थे। बड़े स्वतंत्रता आंदोलन में भगत सिंह और उनके साथियों के महत्व को समझाते हुए पुस्तक india स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस में इतिहासकार बिपन चंद्र और अन्य लिखते हैं कि क्रांतिकारियों ने क्रांति के दायरे और परिभाषा को व्यापक बनाने में एक बड़ी प्रगति की। क्रांति को अब केवल उग्रवाद या हिंसा से जोड़कर नहीं देखा गया।
इसका पहला उद्देश्य राष्ट्रीय मुक्ति और साम्राज्यवाद को उखाड़ फेंकना था। धन्यवाद। यदि आप हमारी मेहनत की सराहना करते हैं तो कृपया इस पोस्ट को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।